हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung sound assistant app के बारे में, जो कि Samsung की तरफ से ही लॉन्च की गई है और ये Samsung के गैलेक्सी स्टोर पे और आपको गूगल प्ले स्टोर पे दोनों जगह ये अवेलेबल मिल जाएगी ऐप। दोस्तों इस ऐप का क्या यूज़ है और कैसे उसका यूज़ करते हैं दोस्तों, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। इसमें नए अपडेट आया और लेटेस्ट कुछ नए चेंजेस आए हैं या नए फीचर्स को ऐड किया गया है। ये वॉल्यूम से रिलेटेड आपको दिख रहा होगा, जो कि मैंने थंबनेल पे लगा के रखा है। इससे आप जो थंबनेल, जो आपका मोबाइल के अंदर वॉल्यूम का जो स्लाइडर होता है उसको चेंज कर सकते हैं और उसमें बहुत सारे आपको ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं जो कि वॉल्यूम से रिलेटेड है। और एक एक जो ऑप्शन है, जो भी फीचर्स हैं उसके अंदर दोस्तों एक एक डिस्क्राइब करके बताने वाला हूँ कैसे उसका यूज कर पाएंगे, कैसे डाउनलोड कर पाएंगे और एक्चुअल में क्या यूज है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने जाना है प्ले स्टोर में या गैलेक्सी स्टोर में। आपको यहाँ पर लिखना है ऊपर Samsung Sound Assistant, आपको दिख जाएगा ये Samsung का sound assistant. आपको कर लेना है इसको डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपको ऐसा यहाँ इंटरफेस दिखने वाला है। सबसे ऊपर आपको यहाँ मिलने वाला है। आप सबसे पहले इसका वजन देख लीजिएगा, अगर आपके पास पुराना है तो उसको अपडेट कर लीजिएगा और अभी नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। इसका वर्जन आपको यहाँ दिख रहा होगा three point three point zero three eight इसका वर्जन है, तो आप इस वर्जन को डाउनलोड कर लीजिएगा या अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले आपको जो ऑप्शन मिल रहा है नया सिनारियो का, यहाँ पर आपको तीन सिनारियो मिल रहे हैं जो कि प्री डिफाइन है, होम, वर्क और स्लिप, और नीचे आपको प्लस से ऐड करने का भी दिया जा रहा है। तो दोस्तों सिनारियो कोई ज़्यादा यूज़ का है नहीं, फिर भी बता देता हूँ। यहाँ पर अगर आप जाएंगे, यहाँ पर आप अपने हिसाब से टाइम चेंज कर सकते, टाइम सेट कर सकते हैं। उस टाइम पे आपका जो भी एक्शन है वाइब्रेट मोड पे रहे, आपकी जो भी रिंगटोन्स या मीडिया वॉल्यूम कैसा रहेगा, तो ये उसके लिए होता है कि अपने हिसाब से टाइम के हिसाब से आपका जो भी रिंगटोन है या साउंड का असिस्टेंट आप सेव कर सकते हैं। और चाहें इसको इनेबल कर दीजिए, तो इसको इनेबल करने से ऑटोमेटिक उस टाइम पे वो सब चीज़ें ऑन हो जाएगी। तो ये इसलिए रहता है, अगर आप चाहें तो उसको इनेबल कर सकते हैं, नहीं तो उसको ऑफ कर सकते हैं। तो उसके नीचे जो सबसे पहला जो काम का फीचर जो कि मुझे लगता है सबसे नीचे आपको मिल रहा होगा वॉल्यूम पैनल थीम। इसमें जाएंगे दोस्तों, आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेरेंस दिख रहा होगा, ये आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको ऐसा इंटरफेरेंस दिखेगा। यहाँ पर आपको उसको कर लेना है यहाँ से ऑन। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे आपको ऐसा लेआउट मिल रहा है। नीचे आपको दिख रहा है वॉल्यूम पैनल थीम स्फीयरो। अगर आप पहले देखेंगे, अगर आपने पहले वॉल्यूम को अप डाउन करेंगे तो आप देखेंगे पहले आपको पुराना वाला दिख रहा है, तो ये क्लास ये आता है क्लासिक में। ये देख रहे हैं मैंने क्लासिक सेट रखा है, तो ये क्लासिक में आता है। और अगर मैं इसको स्फीयरो पे कर लूँगा तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर ऐसा अलग से दिखने लगा, जो कि राइट हैंड साइड से आपको दिख रहा होगा पॉपअप आता हुआ। आपको यहाँ पर उसको चेंज कर लेना है में। उसके नीचे आपको मिल रहा है लेआउट। आप चाहते हैं ये लेफ्ट में आए या राइट में। अभी आपने देखा होगा राइट से आ रहा है, अगर आप चाहते हैं वो लेफ्ट साइड से आए तो आप उसको यहाँ से कर दीजिए लेफ्ट। और जैसे ही आप यहाँ से करेंगे वॉल्यूम अप तो आप देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड से आ रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन मिल रहे होंगे। तो ये ऐसे वर्क होगा।
उसके बाद नीचे आएंगे तो आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है कलर का। आप जैसे ही कलर पे जाएंगे तो आपको यहाँ बहुत सारी थीम्स मिल जाएंगी। ये देख रहे होंगे बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो कि ब्लू या ब्लैक, आपको जोन सी चाहिए आप यहाँ से उसको ले सकते हैं और सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको ऊपर दिख भी रहा होगा, प्रीव्यू भी दिख रहा होगा। आपको कोई सी भी जो भी लेना है आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और बैक आ जाएंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों ये बाहर आ चुके हैं आप। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर नीचे की तरफ आपको दिख रहा होगा इसमें क्या क्या कर सकते हैं आप, ऐप आइकन्स कर सकते हैं, how to move channel, आप इसको कैसे इसको अपग्रेड कर सकते हैं, and then separate app sound डाल सकते हैं। देखिए उसके लिए आपको जैसे ही आप इसको यहाँ से करेंगे तो आप इसको ये ईजिली ऊपर नीचे कर पाएंगे। पहले तो मैं इसको कर लूँ left hand right hand side ही, इसमें चलाने में ईजी हो तो मैं इसको राइट हैंड साइड कर लेता हूँ। उसके बाद अगर मैं वॉल्यूम को डाउन कर अप करूँगा या डाउन करूँगा, आप देखेंगे कितने अच्छे से अगर कहीं भी ये मैं इसको ऊपर से क्लिक करूँगा तो ये ऊपर तक ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करता है। उसके नीचे मिलने वाला आपको ऑप्शन जो मिल रहा है कंट्रोल मीडिया वॉल्यूम। पहले तो मैं आपको वॉल्यूम पैनल का थीम बता दूं। अगर आप यहाँ से उसको पैनल को यहाँ से करेंगे तो आप ईजिली यहाँ से उसको डाउन करेंगे तो वाइब्रेट हो जाएगा, ऊपर करेंगे तो साउंड का वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा, आपको दिख रहा होगा। और नीचे से यहाँ से इसको पॉपअप निकालेंगे तो आपको यहाँ दिख रहा होगा। मेरा मोबाइल में ब्लूटूथ कनेक्टेड है तो ब्लूटूथ का मैं साउंड भी यहाँ से मैनेज कर सकता हूँ। उसके बाद नोटिफिकेशन के लिए मैंने वाइब्रेट do not disturb लगा के रखा है तो इसलिए वो आ नहीं रहा है। मैं do not disturb को हटा देता हूँ तो ये वहाँ से भी वॉल्यूम सेट होने लग जाएंगे। तो आप देखेंगे अब मैं इसको यहाँ करता हूँ, ये नीचे जाऊँगा तो आपको दिख रहा होगा ये नोटिफिकेशन भी मैं यहाँ से सेट कर सकता हूँ, सिस्टम साउंड भी कर सकता हूँ, ये सब चीज़ें यहाँ से सेंड कर सकता हूँ। उसके बाद अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर इंडिविजुअल आप अपने अगर हेडफोन कनेक्टेड है या जो भी अगर आप चाहते हैं इक्वलाइज़र उसका करना तो आप यहाँ से इक्वलाइज़र भी कर सकते हैं। ये नीचे डॉल्बी आइटम हेडफोन कनेक्टेड हो आप ये भी कर सकते हैं। एंड यहाँ से एक एक करके करना तो कस्टम से भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे उसी की तरफ आएंगे आप, यहाँ पर वापस पे क्लिक करेंगे, यहाँ सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है। आप जैसे ही यहाँ सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो इंडिविजुअल सेटिंग खुल जाएगी। सबसे बड़ी बात अगर आप यहाँ से जाएंगे तो आपको एक ही में आपको सारी सेटिंग्स मिल जाएगी। आप मीडिया सेटिंग कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ से ब्लूटूथ हटा दूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम आ जाएगा। वहाँ पर आप देखेंगे अब मैंने हटा दिया है, वहाँ पर यहाँ पर गया हूँ तो आप देखेंगे यहाँ मीडिया आ गया है, तो मीडिया की वॉल्यूम यहाँ से सेट कर सकता हूँ, नोटिफिकेशन कर सकता हूँ एंड ये सेटिंग यहाँ से कर सकता हूँ। उसके बाद यहाँ सेटिंग पे चले जाएंगे दोस्तों, ये हो गया इसका डिस्क्रिप्शन कैसे यूज़ करते हैं। उसके बाद आपको नीचे मिल रहा है कंट्रोल मीडिया वॉल्यूम। अगर आप चाहते हैं, अगर आपने देखा होगा जैसे मैं यहाँ नीचे कर रहा हूँ तो यहाँ से साउंड नॉर्मल रिंगटोन या जो भी हो रहा है तो ये मैनेज हो रहा है, वाइब्रेट करना तो मैं मैनेज कर सकता हूँ। अगर मैं कंट्रोल मीडिया वॉल्यूम पे क्लिक कर दूंगा तो ये अब जो मेरा जो साउंड जो मेरी कीज़ हैं, वॉल्यूम कीज़ हैं, अब ये मीडिया वॉल्यूम आप देख रहे होंगे यहाँ वो मीडिया वॉल्यूम आ गया। अभी मीडिया वॉल्यूम को मैनेज करेंगी, मैं अप डाउन करूंगा तो ये मीडिया वॉल्यूम कम होगा, जो साउंड का है वो कम नहीं होगा। तो ये मीडिया, अगर आप मीडिया ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इंडिविजुअल ऐप वॉल्यूम का जो फीचर है बहुत काम का फीचर है। यहाँ पर आपको क्या करना है, कुछ ऐप्स को ऐड कर लेना है जिनको वॉल्यूम को आप इंडिविजुअल मेंटेन करना चाहते हैं अलग अलग करके, तो उसको मैं बता देता हूँ कैसे। तो यहाँ पर मैंने एक एम एक्स प्लेयर को ले लिया है और साथ में यहाँ पर मैं कर लेता हूँ गूगल क्रोम को।
तो मैं आपको इसलिए अलग-अलग से कर रहा हूँ जिससे मुझे कॉपीराइट का इशू ना हो। अगर आपको यूज़ जो है उसका अलग ही है, अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कैसे यूज़ करते हैं। तो आप देखेंगे मैंने यहाँ से गूगल क्रोम को ऐड कर लिया और एम एक्स प्लेयर को भी ऐड कर लिया। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, मैं यहाँ पर जाता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पर मैंने गूगल क्रोम पे चला गया और यहाँ पर मैंने कोई सी भी ऑडियो को यहाँ पर प्ले कर लिया। आप देख रहे हैं यहाँ पर ऑडियो प्ले होने लग गया जो कि ऊपर आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ ऑडियो प्ले होने लगा है क्योंकि आपको सुनाई इसलिए देगा क्योंकि हेडफोन पे कनेक्टेड है। उसके बाद मैं यहाँ पर जाता हूँ एम एक्स प्लेयर में। एम एक्स प्लेयर में जाने के बाद दोस्तों मैं करता क्या हूँ, अपनी कोई सी भी एक वीडियो को यहाँ पर प्ले कर लेता हूँ। ये मेरी वीडियो प्ले हो रही है, ठीक है, प्ले हो रही है। अब देखेंगे अब दोनों चीज़ें इकट्ठे प्ले हो रही हैं। वहाँ से ऑडियो को भी मैंने प्ले कर दिया और यहाँ से वीडियो भी प्ले हो रही है। अब अगर अब मैं इसको करूँगा यहाँ से साउंड को, वॉल्यूम असिस्टेंट को, इसको थोड़ी इसको भी वहाँ पर मैं बैकग्राउंड में प्ले कर लिया है। अगर अब मैं यहाँ से इसको करूँगा वॉल्यूम कम को डाउन, तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं। एम एक्स प्लेयर का इसलिए दिख रहा है क्योंकि एम एक्स प्लेयर चल रहा है और ये बंद हो गया, तो मैं इसको भी चालू कर दूंगा। तो अब देखेंगे आपको यहाँ पर दो इकट्ठे दिखेंगे। अब मैं दोनों को इंडिविजुअल साउंड को मेंटेन कर सकता हूँ अपने हिसाब से, किसकी तेज़ करनी है किसकी कम करनी है, और उनके साउंड एट ए टाइम आपको मिल जाएंगे। आप चाहें तो उसको यूट्यूब में भी कर सकते हैं, अपने एम कोई से भी ऑडियो प्लेयर में भी कर सकते हैं और कहीं भी उस ऐप को सिलेक्ट करके कर सकते हैं। इसलिए मैंने आपको गूगल क्रोम और एम एक्स प्लेयर करा, उसमें मेरे को आपको पता होगा कॉपीराइट का इशू ना हो, इसलिए मैंने यूज़ करा। पर इसका फीचर बहुत ही शानदार फीचर है, आप यूज़ करके देखेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप नीचे दूस, दूसरा ऑप्शन देखेंगे उसी के बाद उसके लिए वापस चलते हैं उसी ऐप में। ऐप में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ सेटिंग में। उसके बाद मिल रहा है आपको फ्लोटिंग बटन का ऑप्शन। इस फ्लोटिंग बटन से आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए अगर आप यहाँ से थ्री डॉट्स पर क्लिक करें, यहाँ करेंगे, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक बटन सा दिख रहा है sound assistant का, ये उतनी देर रहेगा जितनी देर पॉपअप आएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर, आप उस पर क्लिक कर लेंगे तो आपको पूरा sound assistant यहाँ पर दिख जाएगा उसी ऐप का। ये एम एक्स प्लेयर इसलिए दिखा रहा है क्योंकि एम एक्स प्लेयर रनिंग चल रहा है, तो मैं उसको हटा देता हूँ, हट जाएगा। यहाँ पर आप उस पर क्लिक करके पूरी सेटिंग यहाँ से इंडिविजुअल खोल सकते हैं। ये तीन सेकंड के लिए रहता है, तीन सेकंड में हट जाता है। अगर आप चाहते हैं ये हमेशा के लिए रहे तो उस पर जाइए, जितना सेकंड आप चाहते हैं उतने सेकंड आपको दिखेगा, और चाहे तो ऑलवेज आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नीचे मिल रहा है आपको चेंज स्टेप द वॉल्यूम. इसका कुछ ऐसा यूज़ है, अगर आप देखेंगे यहाँ से अगर आप इसको वॉल्यूम को अप डाउन करते हैं तो उसकी स्पीड कितनी तेज़ हो रही है। आप देख रहे हैं कितना स्लो चल रहा है, ये देख रहे हैं स्पीड है उसकी कितनी स्पीड में होगा। मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ, स्पीड जो है उसकी स्लो हो जाएगी नीचे आने की, या एक स्टेप में ये ऐसा वर्क करता है। ये देख रहे हैं स्पीड स्लो हो गई है। अब मैं यहाँ से उसको वापस स्पीड उसकी बढ़ा दूंगा तो स्पीड रहती है, स्पीड मेंटेन होती है। सेटिंग में जाएंगे, यहाँ जाएंगे तो आप उसकी यहाँ से बढ़ा देंगे तो स्पीड उसकी जो अप होने की स्पीड है तो वो तेज़ हो जाती है। तो ये ऐसा वर्क करता है। उसके बाद आपको मल्टी साउंड जो फीचर है ये उसी से मिलता जुलता फीचर है जो कि मैंने आपको बताया। ये एक बार में एक ही चलेगा मल्टी साउंड, ये सेपरेट उसमें चलता है तो ये ज़्यादा यूज़ का नहीं है, तो आप उसको रहने दीजिए मल्टी ऐप साउंड वाले को।
वो उसलिए होता है you can download more apps from your favourite app store, select an app below to let in play sound at the same time on as other app. ये उसलिए है कि आप एक टाइम से ज़्यादा दोनों ऐप्स को यूज़ कर पाएँ, तो इसलिए तो मतलब एक साउंड चल रहा है और दूसरी ऐप को भी यूज़ करना है तो आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिल रहा है सेपरेट ऐप साउंड, तो ये बहुत शानदार फीचर है। अगर आप ब्लूटूथ यूज़ करते हैं, आप चाहते हैं कि उन ऐप को या कोई सा भी गेम है उनका साउंड सिर्फ उसी पे आए, मतलब हेडफोन पे ही आए, तो वो सिर्फ हेडफोन पे आएगा। लाइक मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है फेसबुक और ऑडियो डिवाइस मैंने फ़ोन कर रखा है। अगर मैं यहाँ पर इसको कर दूंगा ब्लूटूथ, तो ब्लूटूथ के अलावा अगर मैं इसको नॉर्मल यूज़ करूँगा तो उसका आउटपुट नहीं आएगा, जो कि ऊपर आपको दिख रहा होगा आउटपुट डिवाइस, इसका डिवाइस आउटपुट और कहीं नहीं आएगा। अगर आप गेम प्ले करते हैं उसका साउंड आपको लगता है कि हेडफोन पे ही आए, तो आप यहाँ से उस गेम को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आप उसको कर दीजिए अलाउ। तो उससे होगा क्या, जैसे मैं यहाँ पर यहाँ तक गेम या जो भी आप ऑडियो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप पर्टिकुलर सेंड कर देंगे, उसके बाद उसका साउंड बाहर नहीं आएगा या हेडफोन के अलावा और कहीं नहीं आएगा, और दूसरी डिवाइस भी कनेक्ट करी होगी तो उसके अलावा कहीं नहीं आएगा। तो ये इसलिए यूज़ होता है। उसके बाद मिल रहा है आपको sound and quality in effort का। आप उस पर जाएंगे तो आप यहाँ से इक्वलाइजर और उसके जो भी साउंड है यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। डोली आइटम्स के लिए मैंने अलग वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ एडवांस सेटिंग में जाएंगे। एडवांस सेटिंग में आपको मिल रहा है मोनो ऑडियो, जो कि आपके जो हेडफोन्स है उनका ऑडियो को फेवरेट करता है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। एंड ये favourite media app select to app to control the music, ये ऐप आपकी जो भी फेवरेट मीडिया ऐप है आप यहाँ से सेट कर दीजिए, जिसका आपको अलग से उसका बटन मिल जाएगा आपको एडजस्ट करने के लिए। तो उसके लिए उसके बाद कंट्रोल म्यूजिक विथ वॉल्यूम की, जो कि मैंने बताई दिया आपको। Selfie stick player record using your phone, speaker microphone when selfie stick is plugged in. अगर आपके पास सेल्फी स्टिक लगी होगी तो आपके स्पीकर और माइक्रोफोन दोनों वर्क करेंगे, तो ये असली होता है। अगर इस ऑप्शन को यूज़ करना चाहते हैं वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको ऑप्शन मिल रहा है ऑल थ्रो हेडफोन्स। हेडफोन में आप क्या क्या सुनना चाहते हैं, रिंगटोन्स, अलार्म, नोटिफिकेशन। अगर आप नहीं चाहते कि हेडफोन में आपको रिंगटोन की आवाज़ आए तो आप ये बंद कर सकते हैं, अलार्म की आवाज़ आए तो बंद कर सकते हैं, और नोटिफिकेशन की आवाज़ आए तो ये बंद कर सकते हैं। तो ये इसलिए दिया गया है। उसके बाद आपको मिल रहा है रिवर्स स्टोरियो। रिवर्स स्टोरियो ये होता है कि राइट वाला लेफ्ट हो गया, लेफ्ट वाला राइट हो गया। ये हेडफोन में वर्क करता है, आप चाहें तो उसको बैलेंस कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप लेफ्ट एंड राइट साउंड को दोनों को बैलेंस कर सकते हैं, तो ये इसलिए होता है। तो एक्चुअल में दोस्तों ये पूरा इस ऐप का यूज़ मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।